उधारन 3 यदि सेक ए बराबर 5 बटे 3 हो तो कोण ए के अन्य त्रिकोंड मित्य अनुपात ग्याद किजिए दिया है सेक ए बराबर 5 बटे 3 और सेश त्रिकोंड मित्य अनुपात ग्याद करना है इसका अर्था क्या हुआ कि सेस्त्रिकॉन्मीति अनपात कितने हुए? पांच और अनपात बस्ते हैं तो पांच अनपात कौन कौन से होंगे? तो साइन ए, कोस ए, कोसक ए, टेन ए और कॉट ए ये अनुपात हमको ग्याद करने होंगे तो सेक A का यदि संबंध हम किसी इन त्रिगोन मिती अनुपातों में देखते हूँ तो वो हमको ग्यात हो जाएगा जैसे सेक A और कॉस A में हम संबंध जानते हैं कॉस A सेक A का ब्युत्करम होता है तो हम यहाँ पर इसको लिखें कॉस A चूंकि कॉस A बराबर है एक बटा सेक A के और सेक A का मान हमको दिया हुआ है इसलिए कॉस A बराबर एक बटा सेक A का मान रखेंगे तो पांच बटा तीन और जब हम एक बटा एक बटा बी ऐसे लिखते हैं एक बटा एक बटा बी लिखते हैं तो उसको हम लिखते हैं B बटा A इसलिए यहाँ पर फिर लिखेंगे हम कॉस A बराबर 3 बटा 5 से के कमान दिया था कॉस A हमने निकाल लिया अब यह देखें कि कॉस A यदि पता है तो क्या हम साइने निकाल सकते हैं तो निकाल सकते हैं कैसे निकाल सकते हैं sin A और cos A में एक संबंध हम जानते हैं ये संबंध होता है सर्वसमीका के रूप में जाना जाता है ये sin A स्क्वेर A प्लस cos स्क्वेर A is equal to 1 अब चुकि इसमें cos A कमान मालूम है sin A कमान हमको चाहिए तो हम इसको इधर पक्षांतरित कर देते हैं तो sin square A is equal to 1 minus cos square A अब हम cos square A में cos A कमान रखकर sin A की गढ़ना कर सकते हैं sin square A बराबर 1 cos A कमान क्या है इसमें cos A कमान हम कैसे रखेंगे तो इसको हम ऐसे लिखेंगे sin square A is equal to 1 minus cos A और इसका हम कर देते हैं square अर्थात वर्ग तो यह हो जाएगा sin square A is equal to 1 minus cos A कमान क्या है हमने अभी निकाला का से कमान वो है 3 बटा 5 तो इसका हो जाएगा वर्ग sin square A is equal to 1 minus 3 बटा 5 का वर्ग का तात पर यह है 3 बटा 5 गुना 3 बटा 5 ऐसे भी बोल सकते हैं और हम इसको 3 का वर्ग और 5 का वर्ग भी बोल सकते हैं तो sin square A is equal to 1 minus यह हो गया 3 तीया 9 और 5 पंचे 25 sin square A is equal to यहां हम फिर लगुत्तम निकालेंगे तो यहां पर 1 के नीचे में हर में 1 है और 9 बटा 25 में 25 हर है तो 1 और 25 का लगुत्तम समापर्थे निकालेंगे यह ऐगा 25 इस एक से इस पच्चेस को भाग करेंगे तो 25 बार में भाग जाएगा उस 25 का गुना इससे करेंगे एक से तो यह मिलेगा 25 से कम 25 पिर इस 25 से इसको हम भाग किये तो एक बार में भाग चला जाएगा उस भाग पल एक का गुणा हम 9 से करेंगे तो 9 एक हम 9 sin square a is equal to 25 में से हम 9 गटाएगे कितना आएगा यह आएगा 16 अभी इसको हम लिखेंगे 16 गटा 25 यहाँ पर है sin square a is equal to 16 गटा 25 अरथाद 16 गटा 25 हमको चाहिए sin a का मान इसलिए इसको भी वर्ग की रूप में हम लिख लेते हैं तो इसको ऐसा लिख सकते हैं sin square a is equal to 16 को हम 4 के वर्ग की रूप में लिख सकते हैं और 25 को हम 5 के वर्ग के रूप में इसका मतलब इसको हम चार बटा पांच का वर्ग लिख सकते हैं अब यदि दोनों तरफ से वर्ग खतम हो जाए तो साइन एक अमान हम ग्याद कर सकते हैं तो इसके लिए हमको दोनों पक्षों का वर्ग मूल लेना होगा दोनों पक्षों का वर्ग मूल लेने पर हमको जो मिलेगा वो हम लिखेंगे इसको ऐसे साइन स्क्वेर थीटा था इसका हमने वर्गमूल लिया ऐसे और इस तरफ था चार बटा पाँच इसका स्क्वेर इसका भी हम वर्गमूल ले रहे हैं ये वर्गमूल वर्गमूल लेने से ये वर्ग खतम हो जाएगा और यहाँ पर भी वर्ग खतम हो जाएगा और वर्गमूल चिन जो हट जाएगा यहाँ हम को मिलेगा साइन थीटा और यहाँ मिलेगा चार बटा पाँच इस तरह साइन थीटा का मान हमको मिल जाता है साइन थीटा बराबर 4 बटा 5 अब कॉसेक थीटा और साइन थीटा में भी संबंध होता है तो कॉसेक थीटा का मानी से हम निकाल सकते हैं क्या संबंध हम जानते हैं साइन थीटा और कॉसेक थीटा के बीच में कि कॉसेक थीटा साइन थीटा का व्यूत्करम होता है व्यूत्करम होता है का मतलब कि कौसेक थीटा को हम एक बटे साइन थीटा की रूप में लिख सकते हैं तो कौसेक थीटा बराबर एक बटा साइन थीटा कौसेक थीटा का मान हम साइन थीटा का मान रखेंगे और हमको ग्याद हो जाएगा तो कोसेक θीटा बराबर 1 बटा sin θ का माँन हम रख देते हैं आपर ये है 4 बटा 5 अब ये देते हैं 4 बटा 5 को हम क्या लिख सकेंगे इसको हम उलट कर लिख सकते हैं 5 बटा 4 इस कर्त है कि कोसेक थीटा बराबर थीटा बराबर एक बटा, साइन थीटा का मान हम रख देते हैं, आपर यह है चार बटा पाँच अब एक बटा है, चार बटा पाँच को हम क्या लिख सकेंगे इसको हम उलट कर लिख सकते हैं पाँच बटा चार इसकर्थ है कि कॉसेक थीटा बराबर पांच बटा चार ये हमको प्राप्थ हो जाएगा साइने का मान और कासे का मान हमारे पास है और साइने और कासे को हम टेने की रूप में लिख सकते हैं इसका मतलब यह हुआ कि हम टेने का मान भी ज्याद कर सकते हैं तो टेने बराबर हम लिखेंगे Sine A बटा Cos A और यहाँ हम Sine A और Cos A के मान रख देते हैं तो 10 A बराबर Sine A का मान हमने कितना निकाला है Sine A का मान हमारे पास है 4 बटा 5 और Cos A का मान हमारे पास कितना है Cos A का मान है 3 बटा 5 इस तरह 10A बराबर इसको हम ऐसा लिख पाएंगे 4 बटा 5 गुना 5 बटा 3 और जैसे ही इसको ऐसा लिखेंगे तो 5 यहां से cancel हो जाएगा और यहां हमको मिलेगा 10A का मान 10A बराबर लिखेंगे हम 4 बटा 3 अब केवल एक त्रिकोन में 3 अनुपात और बजगिया है जिसको हमको ग्याद करना है और वो है कॉट A आप जानते हैं कि 10A और कॉट A में एक संबंध होता है कि कॉट A तेन A का व्यूतकरम होता है तो हम इसका अब उप्योग करेंगे हम लिखेंगे कॉट A बराबर एक बटा तेन A और यहां पर तेन A का मान रख देंगे तो कॉट A बराबर एक बटा तेन A का मान रखेंगे हम तो फिर ये उलट कर लिखी जाएगी संख्या तो हमको कॉट A का मान मिलेगा तीन बटा चार इस तरह हमने सेख A का मान दिये होने पर सेश अन्य त्रिकोणमिती अनुपात ग्याद कर लिया और यहां पर हमने प्रत्येक त्रिकोणमिती अनुपात का एक दूसरे के साथ जो संबंध था उसका उप्योग किया